नमस्कार किसान साथियों, आज आपका farmer on duty YouTube channel पर स्वागत है। तो साथियों, मेरी वीडियो कल एक साथी ने देखी थी पाकिस्तान से, तो उनका फ़ोन आया कल मेरे पास। तो जुल्फ़िकार नाम है उनका, साहब का। तो उन्होंने पूछा कि आप खेती से क्या कमा लेते हैं। तो उनका ये क्वेश्चन जो था वो एज ए भारतीय किसान के संदर्भ में था भी भारतीय किसान खेती से कितना कुछ कमा लेता है, खेती में कोई बचत है या नहीं है। तो इस पर्सन का मैंने जो बातों बातों में उत्तर दिया तो उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि भाई आप ये जो जवाब दिया है आपने, ये जवाब आप वीडियो में डालकर और ये दें, बाकी किसानों को भी इस जवाब को सुनना चाहिए। तो उनके इस आग्रह पर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो मेरा जो जवाब था वो ये था उनसे कि खेती जो है वो एक तरफा अर्थ के मामले में हम उसको मैं नहीं लेता, मैं मेरे मैं बात कर रहा हूँ, मेरे विचार की बात कर रहा हूँ। भी खेती का अर्थ में तो ये है कि भी खेती से कितनी कमाई होनी है वो डिपेंड करता है अपना भाव क्या है, कौन सी जिन्स अपन ने लगा रखी है, किस समय लगाई है, कितना उसका उत्पादन रहा, मौसम का क्या रहा और विश्व में उससे रिलेटेड घटनाओं में क्या रहा। तो वो तो इन सब चीज़ों पर निर्भर करता है भी खेत में अपने को अर्निंग कितनी हुई या बचत अपनी जो निकली है वो कितनी निकली है। तो अर्थ की दृष्टि से जो मैंने उनको उत्तर दिया था वो तो ये था कि खेती से हमारा गुजर बसर जो है वो अच्छे तरीके से हो जाता है, जितनी खेती मैं करता हूँ उसके हिसाब से, और आम किसान जो भारतीय किसान करते हैं नहरी बेल्ट में जो करते हैं उनका लगभग हो जाता है। तो इसके बाद में उन्होंने कहा भी ये तो ठीक है, और बताएं आप। तो उसमें हमारी जो चर्चा चली वो विषय ये था कि खेती को मैंने व्यवसाय के लिए क्यों चुना। तो मेरा व्यवसाय के लिए खेती को चुनना इसलिए था कि इसमें एक तो स्वायत्तता है, आप जो भी कार्य आप इसमें करते हैं वो कार्य आप अपनी क्षमता के हिसाब से करते हैं, वो कार्य आप अपने विचार जो हैं उसमें अपनी जो ऊर्जा लगाते हैं, अपनी जो सोच लगाते हैं, उसमें आपका जो दृष्टिकोण है वो आप उसमें करते हैं, और ये प्रकृति से सीधा संबंध रखने वाला कार्य है। और दूसरा, इस कार्य में आपको वो समस्याएं नहीं है जो किसी भी कॉरपोरेट जॉब में होगी या किसी अन्य किसी कार्य में होगी या किसी बिजनेस में होगी कि आपको बहुत, आप उसमें स्ट्रिक्ट हो जाते हैं, बंद से जाते हैं एक तरीके से अगर मैं बोलूँ तो। खेती में ऐसा नहीं है कि आप बंद जाते हैं, इसमें आदमी की स्वतंत्रता रहती है। और एक इसमें अगर यदि हमारे फसल ख़राब भी होती है या बहुत अच्छी होती है तो उसका हमें कोई ज़्यादा सुख या दुख वो वाली स्थिति में नहीं जाते हैं हम। आमतौर पर मैंने किसानों को, बड़े बुज़ुर्गों को भी सुना है, हम लोग भी यही महसूस करते हैं कि कोई किसानी में अगर कोई खेती या किसी खेत में कारणवश कोई फसल ख़राब हो जाती है तो हम लोग उसको ये कहते हैं चलो ठीक है कोई बात नहीं, ये अपना आगे अगली फसल में ये रिकवरी हो जाएगी। तो एक इसमें ये है। दूसरा, उनके साथ चर्चा करते करते हमें एक ये हुआ कि भाई हम किसी का शोषण नहीं करते। किसान जो है तो उसके बारे में मेरा मत उनसे थोड़ा सा अलग था, क्योंकि ये बात मेरे एक अजीज़ हैं हमारे पड़ोसी गांव से सरपंच साहब, तो उनके साथ एक बार चर्चा चल रही थी, तब उन्होंने कहा था भी किसान भी शोषण करता है। तो इस चर्चा में हमारा जो कंक्लूजन निकला वो ये था कि किसान जो है वो कीटनाशक स्प्रे करता है, तब वो कीटों को मारता है। इसी प्रकार से इन्वायरमेंट को भी दूषित करता है। कई अन्य कारण जैसे नीचे से ज़मीन का पानी अत्यधिक मात्रा में निकाल के उसको व्यर्थ बहाना। तो ये कुछ चीज़ें थी, उन्होंने कुछ पॉइंट आउट किया था जो मेरी समझ में आए। तो उसके बाद में मैं उसका विकल्प तलाशने लगा, अभी खेती में आप ये कैसे कर सकते हैं जिसमें हम प्रकृति को बिना नुकसान पहुंचाए और उसके साथ सामंजस्य में हम एक ऐसी पद्धति अपनाएं जिसमें हमारा और प्रकृति का सामंजस्य रहे और पोषण भी हो दोनों का, किसान का भी उसमें पोषण हो और प्रकृति भी उसमें घाटे में ना जाए। तो उससे जो खोज करते करते मेरी खोज पहुंची पिकनिक पर, pqnk। तो ये तकनीक जो है हमारे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से डॉक्टर आसिफ शरीफ साहब हैं, उन्होंने ईजाद की थी। तो इसमें प्रकृति के वही नियम है जो हम देखते हैं, आमतौर पर जो नियम हम देखते हैं वही नियम है इसमें। बस उन नियम को समझकर और उन पर कार्य करने की आवश्यकता थी जो आसिफ शरीफ साहब ने किया, और उसके बाद में वो उसको डीपली एनालिसिस करते हुए आगे उसमें बहुत तरक्की की उन्होंने की और वो बता भी रहे हैं, किसानों की सेवा कर रहे हैं। तो इस तकनीक में आने के बाद में मेरा जो पिछली कॉटन की जो खेती थी उसमें मैंने अनुभव किया कि मैंने उसमें स्प्रे नहीं की कीटनाशक किसी भी प्रकार की। तो कीटनाशक स्प्रे न करने के कारण उत्पादन में उसमें जो मेरे एक दो मैंने तरीके और अपनाए थे, उन तरीकों के कारण उत्पादन मेरा ज़्यादा नहीं रहा, लेकिन जो उत्पादन मेरे आसपास में रहा सभी किसानों का अगर एवरेज की बात करूं तो मैं उस एवरेज में शामिल हो गया, तो कहीं ना कहीं मुझे नुकसान नहीं हुआ आर्थिक रूप से। और जो कीटनाशक की स्प्रे मैंने नहीं की उससे मेरा योगदान ये रहा भी मैंने प्रकृति को नहीं छेड़ा, प्रकृति ने मुझे वो नुकसान नहीं दिया जो कीटों की वजह से किसान कहते हैं भाई इसमें थ्रिप्स हो गई, इसमें तेला हो गया, इसमें अपना हरा तेला है या सफ़ेद मक्खी है, इनके कारण नुकसान है। तो वो नुकसान उस तादाद में नहीं होता जिसमें किसान भाई सोचते हैं और कीटनाशकों का अंधाधुंध प्रयोग करते हैं। तो ये हमारी चर्चा थी। इसके साथ साथ उनसे मैंने जब बात की कि भाई खेती के अंदर आदमी क्या है, अपने घर पे रहता है, एक बात, वो अपने परिवार के साथ रहता है। नौकरी यदि अगर हम करेंगे तो हमें गांव छोड़ के कहीं ना कहीं शहर में या पलायन करना ही करना पड़ेगा उसमें नौकरी की स्थिति में। तो इसमें हम परिवार के साथ रहते हैं, बच्चों के साथ रहते हैं, समाज में जुड़े रहते हैं। समाज में जो ग्रामीण परिवेश है उसमें थोड़ा सा समाज सुदृढ़ होता है शहर की अपेक्षा, तो वहाँ हम लोग जुड़े रहते हैं उससे। तो ये इसमें मैंने उनको बेनिफिट बताए थे। फिर मैंने साथ ही उनको ये भी कहा था भी हमारे जो बुज़ुर्ग थे वो कहते थे कि आप अपने घर को या अपने गांव को तब छोड़ें जब आपको वहाँ पर भूखा मरने की नौबत आए। जब तक आपका पेट वहाँ पड़ रहा है, यानी आपकी गुजर बसर हो रही है, तो आप अपना गांव ना छोड़ें, अपना घर ना छोड़ें। तो इस बात पे उन्होंने कहा भी ये बातें मुझे अच्छी लगी, आप कृपया करके ये सभी को बताएं। तो इस कारणवश मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो यही उद्देश्य था इस वीडियो को बनाने का कि आपको बताएं भी उनका सवाल जो था वो कैसा था और उसका उत्तर क्या था। अच्छा साथियों, इसमें एक चीज़ और है कि जब बुरा समय आया है, पीछे अनुभव में ये रहा कि जब कोरोना महामारी आई वैश्विक स्तर पर, तब हमारे देखने में ये आया कि जो लोग गांव से गए हुए थे शहरों की तरफ, चलो वो अच्छे भविष्य के लिए गए हुए थे। मैं ये ये यहाँ एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं कि यहाँ मैं शहरीकरण को या शहर में जाने को बुरा नहीं मानता। मैं ये बता रहा था कि खेती का व्यवसाय चुनने के पीछे क्या क्या पॉजिटिव उसमें है। तो शहरों की तरफ जो लोग गांव से गए हुए थे कोरोना काल में, उन्होंने वो सब लोग वापस आ गए। क्यों उनको शहर में रहना असुरक्षित लगा? क्यों उनको शहर में वो सर्वाइव करने पे उनको दिक्कतें आई? वो गांव की तरफ वापस क्यों मुड़े? वो था इस सामाजिक ढांचे की वजह से, क्योंकि यहाँ समाज फिर भी आपकी देखता है आपकी ओर। ये नहीं है कि आप अगर किसी बुरे दौर में चले गए तो समाज आपको देखता नहीं है, आपको उपेक्षित आप महसूस नहीं कर पाते यहाँ। तो यहाँ समाज के अंदर, गांव के अंदर अभी भी वो परिवेश है, या गांव की बजाय मैं कहूँ कि किसानी में जो लोग जुड़े हुए हैं वहाँ अभी भी सहयोग की भावना काफ़ी है। दूसरे अगर व्यवसाय की ओर की बात करूँ जहाँ प्रतिस्पर्धा है, वहीं खेती के अंदर क्या है, किसान ये कोशिश करता है कि दूसरे किसान को पता लगे कि ये मैंने किया तो इससे मुझे अच्छा नतीजा निकला है। तो यहाँ कोशिश ये सहयोग रहता है किसानों में। वहीं दूसरे व्यवसाय में कहीं ना कहीं प्रतिस्पर्धा रहती है, वो उनके अपने राज होते हैं धंधे को बढ़ाने को लेकर, तो उसमें वो मानसिक परेशानियां नहीं है खेती में। तो ये अर्जित किया हमने, हमारे मानसिक किसी प्रकार की कोई व्याधि नहीं है खेती में। आर्थिक रूप से ठीक है, उतना पैसा शायद नहीं है, लेकिन गुजर बसर बहुत बढ़िया हो जाता है, उसमें कहीं कोई किंतु परंतु का प्रश्न नहीं आता है। तो किसान साथियों, इसी के साथ मैं अपनी वीडियो को यहीं विराम दूंगा बातों को, और आपसे अनुरोध करूंगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है, मेरे विचार अच्छे लगते हैं, तो आप इस वीडियो को अपने साथियों के साथ, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें, और आपको अच्छी लगती है आगे मेरे साथ जुड़े रहने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।